नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरी चैनल सिविल एंजिनीरिंग फोरम में आज़के इस वीडियो में हम यह देखेंगे कि इनेमल पेइंट और इमलजन पेइंट में क्या फर्क होता है इसका एप्लिकेशन इसकी लाइफ कवरेज कॉस्ट फिर फिनिशिंग यह कलदी से शुरू करते हैं इनके प्रोड़क्ट डिस्क्रिप्शन से तो एट फर्स्ट विल टॉक अबाउट इनेमल पेइंट तो बेजिकली यह ओईल बेज़ पेइंट होते हैं जिसमें वाटर पानी कहीं पर भी मिक्स नहीं किया जाता है तो जनरली यहां पर लीन सीड ओ हैनी कि वाटर को ऐसे सॉल्वन्ट ट्रीट करते हैं पानी मिक्स किया जाता है इन्हें लगाने से पहले तो इनमें सब्स्टंस इस लाइक अलकाइड रेजिन एक्रिलिक रेजिन एन एपक्सी बाइंडर यह सब जीज़ इसमें एड की जाती है और इसे प्लास्टिक पेइं और 20 इन दोनों ही पेंट को आपको कहा पे एप्लाइ करना चाहिए क्योंकि जनरली लोग क्या करते है कि कही पे भी इने भीट्ग को व अलप लगता है एंसलेर पीट्टंस और और इसमें perfect finishing हमें मिल जाए ताकि हमें हमें हमारा desired rich और एक premium look मिल सके फिर अगर हम emulsion paint की बात करें तो ये हमारी walls के interior और exterior में लगाने वाला paint है ताकि कोई भी plastered surface पे या फिर P.O.P. surface पे पूटी पे आप लगा सकते हो फिर अगर बात करें इनकी durability की मतलब इनकी life ये लगाने के बाद कितना ठिक हैगा तो enamel paint जो है वो थोड़े कम durable है इसकी life थोड़ी कम होती है emulsion paint से अगर हम compare करें ये कहीं पे भी आप लगाते है furniture पे, metallic surface पे ये time के साथ थोड़ा येलो इस पीला पड़ जाता है और फिर दीरे दीरे इनमे temperature changes की वज़े से cracks develop हो जाती है फिर enamel paint की बात करें तो इसका जो dry surface है जहाँ पे हमने ये लगाया है वो एक बार लगाने के बाद अगर हमें clean करना है तो वो water से ठीक से clean नहीं हो पाएगा तो इसके लिए हमें अलग से turpentine या फिर naphtha white spirit चाहिए होगा वो पुरानी वाली जो feel है वो आपिस लाने के लिए turpentine या फिर naphtha white spirit चाहिए होगा फिर emelgen paint की बात करें तो comparatively इसकी durability इसकी life जो है वो ज्यादा है यह paint थोड़ा ज्यादा ठीक हैगा on walls यह हम walls की बात कर रहा है walls can be cleaned with water फिर walls surface जो है वो हम पानी से clean कर सकते हैं अगर आपका emelgen paint washable है तो क्योंकि दो टाइप के emelgen paint आते है washable और not washable अगर आपने जो emelgen paint लगाया है वो premium quality का है तो आप चाहे कितनी भी बार wash कर सकते है और कहीं paint वैसे भी होते है जो कि walls को एक या दो बार wash कर सकते है उसके बाद में क्या है कि walls पे पपड़ी बनना शुरू हो जाएगा पर clean करने के लिए you can use water पानी सा आप clean कर सकते है इसके लिए टर्पेंटाइन या फिर कोई भी chemical की ज़रूरत नहीं पड़ेगी फिर हम बात करेंगे drying time की मतलब लगने के बाद कितने डाइम में ये dry होगा तो enamel paint जो है वो जनरली ज्यादा time लेता है dry होने में compare to emelgen paint ये लगने के चार या पाच घंटों में ही सुखना स्टार्ट हो जाता है फिर flammability की बात करें तो enamel paint जो है वो flammable है इसका surface जो है वो आग आसानी से पकड़ लेता है पर emelgen paint जो है वो इतने flammable नहीं रहते है तो ये इतना जल्दी आग नहीं पकड़ते नेक्स्ट हम बात करेंगे toxicity की मतलब adverse effect on health ये paint की effect हमारी health पे कैसे पड़ेगी तो enamel paint जो है में cause skin and eye irritation इससे लगाते वक्त हमें थोड़े safety precautions रखने है ये हमें हमारी skin के और eye के contact में directly नहीं आने देना पर emelgen paint जो है वो हमारी health के लिए suitable है ये safe है इससे क्या है कि हमरी health पे कोई adverse effect नहीं पड़ेगा नेक्स्ट अगर हम बात करें इसके coverage की मतलब इन दोनों ही paint के अगर हम एक liter paint consider करें तो enamel paint जो है वो थोड़ा कम coverage देता है और emelgen paint दो coat लगाने के बावजूद ज्यादा coverage देता है तो based on this आप ये decide कर सकते है कि आपको कितने liter paint खरीदना है अगर enamel paint है तो थोड़ा ज्यादा ही खरीदना है compared to emelgen paint next बात करेंगे हम finishing की तो enamel paint में high gloss, smooth और opaque कोई भी surface पे आपको ये तीनी option मिलते है फिर emelgen paint की बात करेंगे तो यहाँ पे matte, satine, low sheen, high sheen, glossy, with textured finish भी आप कर सकता है emelgen paint से तो walls पे आपको बहुत सारा option मिल जाता है finishing में और at last हम बात करेंगे costing की वैसे तो हम दोनों ही paint को compare नहीं कर सकते क्योंकि इनका application ही अलग-अलग place पे है inamel paint जो है वो oil based हो गया, emelgen है वो water based हो गया तो इसके base पे यह दोनों ही अलग-अलग surface पे लगते हैं पर विर भी अगर हम इसका cost compare करें तो inamel paint जो है वो थोड़ा less expensive रहता है और emelgen paint थोड़ा ज्यादा expensive होता है emelgen paint के लिए आपको थोड़ा ज्यादा pay करना बढ़ेगा पर मैं ऐसा prefer करता हूँ कि generally internal और external walls है तो emelgen paint ही prefer करना है और अगर wooden या फिर metallic surface है तो हम inamel paint के साथ जा सकते हैं तो दोस्तो आज के लिए जिफ इतना ही अगर आपको मेरे ये वीडियो अच्छा लगा तो इससे like कर दीजिए और मेरी चैनल civil engineering forum को subscribe जरूर करें this is all for today thank you for watching